हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टू thepoint के इकोनॉमी के सेशंस में। आज के इस चैप्टर में हम सोशल प्रोटेक्शन के बारे में बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि दरअसल ये सोशल प्रोटेक्शन होता क्या है, ये कितना इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड इंडिया कितना हद तक सोशली प्रोटेक्टेड है, उन सभी के बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला, what does social protection means. रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम कई बार ये वर्ड न्यूज़पेपर्स में, न्यूज़ चैनल्स में देखते ज़रूर हैं, लेकिन हमें सही तौर पर डेफिनेशन नहीं पता सोशल प्रोटेक्शन का। देखिए, it is defined as set of policies and programmes designed to reduce poverty and vulnerability by promoting efficient labour markets, diminishing people's exposure to risk and enhancing their capacity to protect themselves against hazards and interruption or loss of income. किसी भी चीज़ का रिस्क जब आप फेस करते हैं तो आपको प्रोटेक्शन की बहुत ही ज़रूरत होती है। तो जाहिर सी बात है कि सोशल प्रोटेक्शन, जब ज़िंदगी में आप किसी भी तरीके का रिस्क फेस करें तो सोशल प्रोटेक्शन बहुत ही ज़रूरी है। And on part of government this is very very much more important, क्योंकि उन्हीं की जिम्मेदारी है कि वो सोशल प्रोटेक्शन अपने स्टेट के जो कोई भी सिटीजन्स हो उन सभी को प्रोवाइड करें। इंश्योरेंस ले लीजिएगा या फिर सेविंग्स अकाउंट्स वगैरह ले लीजिएगा, ले लीजिएगा, ये सभी कहीं ना कहीं सोशल प्रोटेक्शन का ही एक हिस्सा है। आपकी जॉब भी एक सिक्योर्ड होना, आपके इनकम में किसी भी तरीके का लॉस नहीं आना, इंटरप्शन नहीं आना, हजार्ड अगर कोई भी हो, अगर हेल्थ रिलेटेड कोई भी हजार्ड आए तब भी आप मेडिकल फैसिलिटीज़ वगैरह देख सकते हैं। ये सभी इश्यूज़ को मिलाकर सोशल प्रोटेक्शन कहा जाएगा। और इस सोशल प्रोटेक्शन को प्रोवाइड करने के लिए जो कोई भी पॉलिसीज और Programmes डिज़ाइन किए जाएंगे, that would what would be considered to be most crucial one. It is a comprehensive approach designed to prevent deprivation, give an assurance to the individual of a basic minimum income for himself and his dependent, and to protect the individual from any uncertainties. जो एक इंडिविजुअल सिटीजन है वो भूखमरी से बचे, पॉवर्टी से बचे और उसे मिनिमम अश्योर्ड इनकम आ सके ताकि वो और उसकी फैमिली सस्टेन कर सके, सर्वाइव कर सके। Social protection include access to health care and income security, measures related especially to old age, unemployment, sickness, disability, work injury, maternity or the loss of main breadwinner in a family, as well as extra support for the family with the children. तो इन सभी एडवर्सरीज के खिलाफ अगर आपको प्रोटेक्शन मिल जाए, ऑफकोर्स भारत सरकार या फिर किसी भी कंट्री की भी सरकार है, अगर उसे प्रोवाइड करने के लिए, उस सपोर्ट को प्रोवाइड करने के लिए, अ, कोई भी, अ, सोशल स्कीम्स लेती है, पॉलिसीज लाती है, तो उसे सोशल प्रोटेक्शन कहा जाएगा। बेस्ट एग्जाम्पल आप इंडिया का ही ले लें, ओल्ड एज से टैकल करने के लिए पेंशन्स प्रोवाइड किए जाते हैं। अनएम्प्लॉयमेंट से कई बार ऐसे, अ, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन Programmes भी भारत सरकार चलाती है और कई बार स्किल डेवलपमेंट के भी Programmes चलाती है। सिकनेस से रिलेटेड आप, आप एग्जांपल आयुष्मान भारत योजना देख सकते हैं, मैटरनिटी लीव वगैरह, इन सभी से रिलेटेड जो है सोशल प्रोटेक्शन स्कीम्स और पॉलिसीज हमारे पास अवेलेबल हैं।
The harsh truth देखते हैं कि India as far as social protection is concern किस तरीके से है। सच बताएं तो हालत बहुत ही बुरी है। International Labour Organization report titled World Social Protection Report 2020-22 has revealed that globally 4.1 billion people are living without any social safety net of any kind. बहुत ही एक हॉरिफिक नंबर है ये। इतनी बड़ी तादाद में लगभग 410 करोड़ आप कह सकते हैं, 4.1 बिलियन तो ऐसे भी लोग जी रहे हैं जिनके पास आगे या पीछे किसी भी तरीके का सोशल प्रोटेक्शन नहीं है। The report highlighted that the pandemic response was uneven and sufficient. हालांकि पैंडमिक की वजह से इन्होंने ये सर्वे कहीं ना कहीं ये कहते हैं कि सर्वे पैंडमिक की वजह से सर्वे में सही तौर पर डाटा नहीं मिला। सही तौर पर डाटा ना मिलने पर अगर ये नंबर है तो अगर डाटा सही तौर पर मिल जाता तो आप समझ जा सकते थे कि ये नंबर कितना ज़्यादा होता। Thereby, COVID-19 has further underscored the critical importance of achieving universal social protection, not just at the level of country, but universal level पर भी, humanity के level पर भी social security is very much more important. Steps taken, जैसे कि मैंने अभी कहा कि भारत सरकार ने क्या क्या स्टेप्स लिए हैं। ऑफकोर्स हेल्थ कंसर्न से इशू इशू से डील करने के लिए प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2017, सोशल सिक्योरिटी कोड जिसके तहत आपके पेंशन्स वगैरह डील किए जाते हैं वो भी, प्रधानमंत्री श्रम श्रम योगी मानधन योजना एम्प्लॉयमेंट के से रिलेटेड, आत्मनिर्भर भारत अभियान सेल्फ रिलायंट इंडिया जिसके तहत मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को भी सपोर्ट किया जाता है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना स्पेसिफिकली कोविड 2020 में फ्री ऑफ कॉस्ट जो है राशन भी बांटा गया था, one nation one ration card scheme migrants के लिए सोशल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए जब वो माइग्रेट होते हैं, आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना and Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. तो ये चंद इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जो भारत सरकार ने लिए हुए थे टू प्रोवाइड सोशल प्रोटेक्शन। ये थी चंद बातें जो आपको जाननी थी सोशल प्रोटेक्शन के बारे में। Thank you for watching my video.